हेलो गाइज, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज, आज मैं आप लोगों के बीच 25 क्वेश्चन हिंदी से लेकर आया हूँ। यहाँ से क्वेश्चन हर एक बार Bihar B.Ed एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, 11 अगस्त को जो एग्जाम होने वाला था Bihar B.Ed एंट्रेंस एग्जाम का, वो कैंसिल कर पुनः 13 अगस्त को लिया जाएगा। तो बच्चों, आज की क्लास में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोगों के बीच मैं साझा करूँगा, तो बने रहे हमारे इस चैनल पर और इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो आज का जो 25 क्वेश्चन है हिंदी से लिया हूँ और यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। तो चलते हैं, आज हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है देखते हैं। कह रहा है विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है। तो ऑप्शन देख के आप लोग जवाब देंगे कि विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है। तो ऑप्शन ए क्या रहा है द्विगु समास, बी कह रहा है द्वंद्व समास, सी कह रहा है कर्मधारय समास, डी कह रहा है तत्पुरुष समास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आप लोग सोच के देंगे, ठीक है। विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि कर्मधारय समास हो जाएगा। क्या होगा, कर्मधारय समास हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कह रहा है संधि और समास में क्या समानता है। संधि और समास में क्या समानता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आप लोग सोच के जवाब देंगे। संधि और समास में क्या समानता है। तो एक में कह रहा है दोनों में ही शब्द विकास होता है। बी कह रहा है संधि और समास दोनों में ध्वनियाँ मिलती है। सी कह रहा है संधि और समास दोनों में ही ध्वनि विकास अनिवार्य है। और डी कह रहा है दोनों ही शब्दों को संक्षिप्त करते हैं। तो दो का जो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, आप लोग सोच के जवाब देंगे, ऑप्शन दे के जवाब देंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन Bihar B.ed में पूछा जाता है। तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि दोनों ही शब्दों के संक्षिप्त करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। कह रहा है जब प्रथम शब्द संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तब कौन सा समास होगा। फिर से एक क्वेश्चन सुन लीजिए। कह रहा है जब प्रथम शब्द संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तो तब कौन सा समास होगा। द्वंद्व, तत्पुरुष समास, द्विगु, अव्ययीभाव। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसका आप लोग सब आंसर देंगे। तो तीन का जो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा, यानी कि द्विगु समास हो जाएगा बच्चों, ठीक है। जब प्रथम शब्द संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तब क्या हो जाएगा, समास द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्या कह रहा है उसको देखते हैं। कह रहा किसमें सही समासिक पद है, किसमें सही समासिक पद है, आप लोग ऑप्शन दे के आंसर देंगे। बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप यहाँ से देख लेते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन तो यहाँ से आना तय है, ठीक है। किसमें सही समासिक पद है? एक में कह रहा है पुष्पधोविनी, बी करा दिवा रात्रि, सी करा त्रिलोकी और डी करा मंत्री परिषद। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सोच के जवाब देंगे। तो चार का जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी दिवारात्रि, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है समास शब्द का अर्थ क्या है, समास शब्द का अर्थ क्या है, इसका आंसर देंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको हम लोग ध्यान देंगे। तो पाँच का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, समास शब्द का अर्थ है क्या हो जाएगा, संक्षेप, एक में कह रहा है, बी कह रहा है व्यास, सी कह रहा है टिप्पणी और डी कह रहा है सार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी संक्षेप, ठीक है, ये हो जाएगा इसका। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में से द्वंद्व समास किस शब्द में है। ये जो शब्द दिया गया है इसमें से कह रहा है कि द्वंद्व समास चुनने के लिए, ठीक है बच्चों। एक में कह रहा है पाप पुण्य, बी कह रहा है धराधर, सी कह रहा है कला प्रवीण, डी कह रहा है त्रिभुवन। तो राइट आंसर आप लोग देंगे इसका। निम्नलिखित शब्दों में से द्वंद्व समास किस शब्द में है, तो छः का राइट आंसर क्या होगा बच्चों, आप लोग जवाब देंगे। तो छः का राइट आंसर हो जाएगा ए, क्या हो जाएगा, पाप और पुण्य, पाप पुण्य हो जाएगा, ठीक है, पाप पुण्य हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा निम्नलिखित में बताइए कि द्विगु समास किस पद में है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से एक ऑप्शन ऐसा क्या है वो द्विगु समास है, ठीक है बच्चों, इसको देखते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, एक में कह रहा है पंचवटी, बी कह रहा है वन गमन, सी कह रहा है आजन्म और डी कह रहा है संदर्भ। तो सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आप लोग जरूर देंगे। बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, पंचवटी, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, पंचवटी हो जाएगा, ठीक है, इसको हम लोग ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है अवयवी भाव समास का एक उदाहरण यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा।
अव्ययीभाव समास का एक उदाहरण, यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा? ऑप्शन ए करा जैसी शक्ति, बी करा जितनी शक्ति, सी करा शक्ति के अनुसार और डी करा यथा जो शक्ति। तो आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप लोग इसको देख लेते हैं तो ऐसा क्वेश्चन बार बार आपसे नहीं छूटेगा कभी। तो आठ का क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? आठ का ऑप्शन सी हो जाएगा बच्चों। क्या हो जाएगा? शक्ति के अनुसार। क्या हो जाएगा? शक्ति के अनुसार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट नौ नंबर का क्या कह रहा है? पाठशाला में कौन सा समास है? पाठशाला पढ़ेंगे आप लोग, पाठशाला में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास या फिर द्विगु समास। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? पाठशाला में कौन सा समास है बच्चों? नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास। क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास। नौ का ए आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। कह रहा है राजपुत्र में कौन सा समास है? राजपुत्र में कौन सा समास है? कर्मधारय समास, बी करा द्वंद्व समास, सी करा संबंध तत्पुरुष और डी कह रहा है बहुव्रीहि समास। तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग सोच के जवाब देंगे। टेन नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, संबंध तत्पुरुष हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। नील कमल में कौन सा समास है? नील, देखिए नाम से ही पता चल जाएगा नील कमल में कौन सा समास है। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि कर्मधारय समास हो जाएगा। ठीक है बच्चों, कर्मधारय हो जाएगा। नील कमल कौन सा समास हो गया? कर्मधारय हो जाएगा बच्चों। ठीक है, याद रखेंगे इसको। अब देखिए ट्वेल्व नंबर का जो क्वेश्चन कह रहा है क्या कि लंबोदर में कौन सा समास है? लंबोदर, नग्न, कर्मधारय, द्वंद्व और बहुव्रीहि। तो ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि बहुव्रीहि समास हो जाएगा बच्चों इसका। ठीक है, लंबोदर में कौन समास है? बहुव्रीहि समास हो जाएगा बच्चों। राइट आंसर इसको याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या कह रहा है? पंकज में कौन सा समास है? पंकज, पंकज में कौन सा समास है? तो राइट आंसर आप लोग जवाब देंगे इसका क्या होगा? एक में कह रहा है कर्मधारय, बी कह रहा है बहुव्रीहि, सी कह रहा है द्वंद्व और डी कह रहा है द्विगु समास। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा पंकज? पंकज में कौन समास है? तो इसका तेरह का हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि बहुव्रीहि समास। ठीक है, इसको हम लोग याद रखेंगे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है फोर्टीन नंबर का, अनभिज्ञ में कौन सा समास है? अनभिज्ञ में कौन सा समास है? बहुब्रीहि, कर्मधारय, अव्ययीभाव या फिर नग्न। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन का ऑप्शन डी, ठीक है, नयन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रत्येक में कौन सा समास है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रत्येक में कौन सा समास, यहाँ पे बच्चों आकर के फंस जाते हैं, इसलिए प्रत्येक, प्रत्येक में कौन सा समास है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे फंसना नहीं है बच्चों। तो पंद्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव समास हो जाएगा। क्या अव्ययी भाव समास हो जाएगा, ठीक है। प्रत्येक में कौन सा समास हो जाएगा बच्चों? अव्ययी भाव समास हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है, चौराहा में कौन सा समास है? चौराहा बहुत ही काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, चौराहा ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। चौराहा में कौन सा समास है? द्विगु, बी करा द्वंद्व, सी करा नयन और डी करा अव्ययी भाव। तो सिक्सटीन नंबर का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, यानी कि द्विगु समास हो जाएगा बच्चों, ठीक है, चौराहा में। इसको हम लोग याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है देखते हैं, कह रहा है वीणा पानी में कौन सा समास है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वीणा पानी, तत्पुरुष समास, अव्ययी भाव, बहुव्रीहि, फिर द्वंद्व। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिना पानी में कौन सा समास है बच्चों? सत्रह का क्या हो जाएगा? सत्रह का सी हो जाएगा, यानी कि बहुव्रीहि हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? सत्रह का सी बहुव्रीहि हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, यथाशक्ति में कौन सा समास है? एटीन नंबर का क्या कह रहा है बच्चों? यथाशक्ति में कौन सा समास है? ए में कह रहा है अव्ययी भाव, बी कह रहा है तत्पुरुष, सी कह रहा है बहुव्रीहि और डी कह रहा है द्वंद्व। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? आप लोग जवाब देंगे। यथाशक्ति में कौन सा समास है? एक में अव्ययी भाव, बी तत्पुरुष, सी बहुव्रीहि, डी द्वंद्व। तो एटीन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका ए हो जाएगा, यानी कि अव्ययी हो जाएगा, अव्ययी भाव, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है नाइनटीन नंबर का, अज्ञान में कौन सा समास है? अज्ञान, आप लोग सोच के जवाब देंगे। अज्ञान में कौन सा समास है? ए कह रहा है तत्पुरुष, बी कह रहा है नयन, सी कह रहा है द्विगु और डी कह रहा है द्वंद्व। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाइनटीन का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा इसका, ठीक है।
ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों? आजन्म, आजन्म में कौन सा समास है? यानी कि तत्, एक में कह रहा है तत्पुरुष, बी कह रहा है बहुब्रीहि, सी कह रहा है अव्ययीभाव, डी कह रहा है कर्मधारय। तो ट्वेंटी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ट्वेंटी का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, यानी कि अव्ययीभाव हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग याद रखेंगे, ट्वेंटी का सी हो जाएगा। अब ट्वेंटी वन कह रहा है कि देशाटन, देशाटन में कौन सा समास है? देखिए यहाँ पे आप लोगों को अगर इस वीडियो को देखते हैं तो यहाँ से क्वेश्चन आपको तीन से चार नंबर जरूर पूछा जाएगा, इसीलिए यहाँ से आप लोग इस वीडियो को जरूर देखें। क्या करा, देशाटन में कौन सा समास है? कर्मधारय, बहुब्रीहि, अव्ययीभाव या फिर डी चतुर्थी तत्पुरुष। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन के बच्चों? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, यानी कि चतुर्थी तत्पुरुष समास हो जाएगा बच्चों। ठीक है, इसको हम लोग याद रखेंगे। ट्वेंटी टू क्या कह रहा है? सुखद, सुख दुख में कौन सा समास है? बहुत अच्छा क्वेश्चन। सुख दुख में कौन समास है? अव्ययीभाव, बी करा है द्वंद्व, सी करा द्विगु, डी करा है नयन। तो क्या होगा इसका बच्चों आंसर? ट्वेंटी टू का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी, द्वंद्व समास। इसको हम लोग याद रखेंगे। ठीक है बच्चों। दिशा दिव्या, दिशा सॉरी निशा दिवा या रात दिन में कौन सा समास है? निशा दिवा या रात दिन में कौन सा समास है? तत्पुरुष, द्विगु, द्वंद्व या कर्मधारय। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी थ्री का? तो ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग याद रखेंगे। घोड़ा शाह में कौन सा समास है? ट्वेंटी फोर नंबर का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। कह रहा है घोड़ा शाह में कौन सा समास है? ए कह रहा है तत्पुरुष, बी कह रहा है कर्मधारय, सी कह रहा है बहुब्रीहि, डी कह रहा है अवयवी। तो घोड़ा शाह में कौन सा समास है? ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? जवाब देंगे। तो घोड़ा शाह में कौन सा समास है बच्चों? घोड़ा शाह में कौन सा समास हो जाएगा? एक में कह रहा तत्पुरुष, बी कह रहा कर्मधारय, सी कह रहा बहुब्रीहि, डी कह रहा अवयवी। तो घोड़ा शाह में इसका ट्वेंटी फोर का हो जाएगा राइट आंसर, कर्मधारय हो जाएगा। ठीक है, कर्मधारय समास हो जाएगा। अब नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है पंच परमेश्वर में कौन सा समास है? तो सोच के जवाब देंगे आप लोग। पंच परमेश्वर में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय या फिर डी द्विगु। तो पंच परमेश्वर में कौन सा समास होगा प्यारे बच्चों? आप लोग सोच के जवाब देंगे।
ट्वेंटी फाइव नंबर का कह रहा है पंच परमेश्वर कौन समास है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, कर्मधारय हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? कर्मधारय। इसका आंसर कर्मधारय हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव का क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। तो हम लोगों ने आज देखा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। अगर इसको आप देखते हैं तो आपको क्वेश्चन एक भी छूटेगा नहीं। तो आज यहाँ के क्लास में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन देख लिए। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे इससे भी आगे नेक्स्ट वीडियो में। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।